शिमारू के नई वीडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलें अचे से जानते हैं, वह यहाँ हम सब को बेवकूग मना रही है बश कीजिए बेटा बार बार शादी को इस तरह रोखता है अधा सतया रोगता होता है पर चाँचा जी अरे पर क्या तुम हमारे बेटे की शादी हो नहीं नहीं देना चाहती हो यही तुमारा एडाता है कीर्दी बस करो, जाने दो हमें बीश में नहीं बढ़ना चाहिए पढ़नी जी अब सुर्वाब कीरी अब वर के ताहिने हाथ के उपर बदुपना हाथ रखे ओन ब्रह्मावेजपतिशुपसुपति सुर्योग्राणामबति हम नहीं अंदर ही जाकर देखकर आते हैं अगर रोश्नी आए तो दीदू अपने कमरे में या कहीं ना कहीं घर में तो होगी ना हम देखकर आते हैं अब कन्या दान के लिए कन्या के माता पिता कन्या के पासा कर भी आजमान हो अब पंडे जी कन्या दान में करूंगा हम जाहे खुद को कितना भी आपका दुश्मन दिखा ले पर आपको ऐसे रोता सुनके ना दी दू हमारे दिल भी रो रहा है अपने अपने इन ही हातों से हम अपने इसा की बेहन की जिंदगियों जार रहे हैं पर आपने जो हमारे साथ किया है उसे हम कैसे बोले हमारे पती को आपने आपने जील भीजवा दिया वो भी अपने पती के लिए जो आपसे प्यार भी नहीं करता है आपने हमारी पुलिस की नोकरी से हमें सस्पेंट करवा दिया जिस नोकरी का सथना आपने ही देखाता दीब दूसरों की खुशी के लिए आपने अपनी सद्गी बेहन की खुशियां कुर्बान करती आज यह जो भी आपके साथ हो रहा है ना इसके लिए आपने हमें मजबूर किया आपने हमें मजबूर किया दीदो ले लिया अपनी सद्गी बेहन से बदला अब तो तुम्हारी कलेजी को ठंड़ पहुचे होगी सिफ एँ छोटा सा आसान कर दो गेती उसे उसके मन की भडास अकेले में ही निकाल लेने तो उसे उसके हाल पे अकेला जोट दो अब दोलहन की वहन आगे आकर दूलहा दूलहन का गडबन देना जे मुझे मेरे पती से अलग करने का पतला आज आपको आपके पती से हमेशा कले अलग करके लोंगी शद्द भावी अब रोशनी ही मेरे भावी बनेंगी गटबंधन की रस्म हो गई अब फेरों के लिए वारव अधू खड़े दो जाए साथ फेरों का विधान है जिसमें चार फेरों में वर आगे और बधू पीछे रहेगी फिक तीन फेरों में बधू आगे और पीछे रहेगा चले फेरे आरंब कीजिए अंगलं अगवान प्रिश्वाव अंगलं गरुणत्वजाव अंगलं उंडणी काष्ण अंगलायत नोहरी कदेवन अगनम सुधिनंतदेवा तालापनम् चंदबनम् तदेवा विध्यावन तदेवा नक्ष्पीर्मते तेत्री उगं स्वरावि इतने दिन जो मैंने चेल पे बिताए उस पेजजदी का उन काली रातों का अदलाज पूरे होतो है देख रहा हूं में खिरती चार फेरे संपन्थ तीन फेरे में बदु आके रहेगी अग्वारपीचा वह स्थे नहीं यह वास दीदू के कमरे से आई है अब ही तक दीदू कमरे में रो रही है नहीं कुछ तो कर पड़ है क्या हो किर्थी शद्धा अंदर ही है ना वरुण जी दर्वाजा खोली है पर क्यों वरुण जी अंदर से जो रोने की आवाज आ रही है ना वो दीदू की नहीं वो रिकॉर्डड़ आवाज है क्या क्यर्थी दर्वाजा तो अंदर से बंद है वरुण जी तोड़ दीजे तोड़ दीजे दर्वाजा अब आप दोनों के साथ फेरे अंतिम फेरे हैं इसमें वर और बधु दोनों को वचन देना होता है कि आप दोनों अगले साथ जन्मों तक एक दूसरे का साथ में होड़े अगलम घगवार कृष्ड़म अगलम घरुड़त वजार्क अगलम उंडरीकाश्म अगलायर रगरी कि यह कैसे हूँ आपके साथ साथ पेरे संपन्द हुए अब आप दुनों स्थान करण करें वर वधू के गले में मंगल सुत्रुपान है अब सिंदूर डान की रस्म करेंगे दूल्हे राजा दूल्हन की मान में सिंदूर भर कि इस विवाह को संपन्द करेंगे अब स्थान करेंगे करेंगे झाल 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 शुट सुटू झाल चुट सुटू बिठा रोष्टी, यह आपके चेहरे को क्या हुआ? कैसे हुआ? यह पूछी आप अपनी पत्ली, दनुजा आठी, और अपनी बेहन पुआजी से, और इस श्रत्धा से, जो मेरा वेक अप करने के लिए, मुझे कमरे में लेकर गई, और मेरा ये हाल बना दिया. अरे, लेकि ना पहले बाहर क्यों नहीं आई? अब तो पहले में माग के मंदब में बैठ चुकी थी, ना? क्योंकि, क्योंकि जब तक मैंने अपना चेहरा देखा और मैं इसको ठीक करने ही जारी थी, तब तक मंदब से बुलावा आ गया. मुरत का समय निकला जा रहा था, इसलिए मैं चानती हूँ कि तुरी पार्टी परिवार के लिए ये सब कितना महत मुरता है, इसलिए मैं बस चुक चाब अपना चेहरा डगकर पंदब पे आकर बैढ़ गई. बताने, इन लोगोंने मेरे खानी में इसको क्या बिलाया जो जाना बढ़ रहा था. और किसी चीज का शर्ता हमें फाइदा उठाया. और हम बोलते रहें सबको, पर किसी ने हमारी नहीं सुनी. हम अपनी बहन को और उनके शर्यंद को अच्छे से जानते. देखो, देखो अब क्या हो गया. यह क्या कर दिया आप दोनों ने? मुझे इन से तो कोई उमीद है ही ने. लेकिन मम्मी आप और बहाजी आप, आप दोनों ऐसे कैसे कर सकते हैं? अरे तुम चुप रहो. इपने भाई की शादी हो जाने तो पहले. आप है मेरी माम परिये. और इस शादे को पूरा कीचे. इन से तो कर दो कहा दो कर दो है. आप मेरी माम पर बहाजी आप पूरा कीचे. आप है आप दो को जाप Int. विवा संपन्न हुआ विवा संपन्न हुआ यह शादी नहीं होई है यह शादी में नहीं बाती हूँ रश्ने कर दोख चान रश्ने कर दोख जो चुटियो मुझे अब है सिर्फ मेरा है भूके और प्रेव से लिये हुए फेरो की शादी शादी नहीं होती पहले मेरे हाथ पैर बांग के मुझे कमरे में बंग कर दिया यहां तक की मेरा मौ तक बंग कर दिया ताकि मेरी चीखे मेरे अबे तक ना पहुच सके और फिर कमरा बंग करके अंदर अपनी रोने वाली रिकॉर्डिंग जला दी ताकि सबको यह लगता रहे कि बिचारी शक्तार हो रही है अब कुद किड़की से बाहर निकल गई मेरे जैसे जोडा पैन के यहां मंड़ पे बैठ गई अरे अब शादी हो गई है अब तुम कुछ नहीं कर सकती हो रोश्णी देखो रोश्णी भगवान की मर्जी के आगे किसी का बस नहीं चलता अगनी देवता को साक्षी बानकर अभैने श्रथा के साथ साथ थेरे लिये है अब चिलनाने से कोई फायदा नहीं है शादी हो गई इतनी आसानी से आपने इनकी दोके वाली शादी को बगवान की मर्जी बता दी ये कैसी शादी है केटी तुम हमको काय सुना रही हो तुमने फुद अपनी आखों से नहीं देखा हमाईने सब के सामने श्रथा के साथ साथ फेरे लिये उसके गले में मंगल सूत्र पहनाया शादी की सारी रस में की माना के सिंदूर की डिपी उचाली वो सिंदूर किसकी मांग में भरा श्रधा की ना मातारानी के आशिरवात से शादी हो चुकी ये मंगल सूत्र इसके जूट से बंदा है ये सिंदूर इसके दोके का दाग है सच्चाई की देवी श्रत था इमानदारी की मूर्ती श्रत था वफातारी का प्रतीक श्रत था यहीं मानता आये ना तृपाटी परिवार तुम्हे और इसी परिवार के साथ ऐसी गिरिवी हरकत करते हुए तुम्हें शरम नहीं आई श्रत था मैं तो चांती थी, तुम हो ही ऐसी कान कोहूं के सुन लो अभे मुझ से प्यार करता है, मुझ से शादी करना चाता था इस सिंदूर से तुम अभे पे अपने नाम का थपा नहीं लगा सकती अभे मेरा है, मेरा था और मेरा ही रहेगा जिस मंगल सूतर से तुम अभे को अपने इंसाथ पांदना चाहती हूं मैं ऐसा होने नहीं दूगी मैं इस मंगल सूतर को ही तोड़ दूगी, इस बंधन को ही तोड़ दूगी रोश्नी अभरदार रोश्नी, तुम्हें जितना चिलाना था, जितना तमाशा करना था, जितने धोके देने थे, तुम वह सब कर चुकी हूं अब बस, एक पल के लिए पे तुम इस घर में नहीं रुकोगी तुम्हारी इतनी हिमत यह क्या कर रही हैं, यह क्या तरीका है, यह गलत कर रही हैं, यह ठीक नहीं है श्रदा, मैं कभी सोच भी नहीं सकता था, कि तुम इतनी पत्थर देल हो जाओगी तुम ने दिया है, और कुछ शर्मिन्दा होने की बचाए, इसे घर से भार निकाल रही हो किस हक से तुम रौशनी को इस घर से निकाल रही हो? आपकी पत्मी होने के हक से हालाच चाहे जो भी हो अब है, आपकी और मेरी शादी होए उस हक से मैं आपकी पत्मी हूँ, इस घर की बहूँ और ये घर मेरा है और उसी हग से मैं इसे एक पल भी अपने घर में रहने नहीं दूँगी ऐसे क्या देख रही हो रोश्णी जैसे मैंने तुमसे तुम्हारा को छीना जो मेरा था मैंने उसे ही वापस लिया है अब है कानूनी तौर पर हर रीती रिवाजों से तुम्हारे आने के बहुत पहले से मेरे पती है लेकिन तुम ने एक डॉक्टर जिस पे मैंने इतना भरोसा किया अपने पती के इलाज के लिए तुमने उसी हालात का फाइदा उठा लिया कुछ नहीं बोलोगी तुम बीच में फाइदा उठाया है तुमने अभैका मेरे घरवालों के साथ मेरे पती के साथ बहुत गलत किया है तुमने रोश्णी अगर अगर एक बार भी तुमने मेरे घर मेरे परिवार और मेरे पती पर आख उठा कर भी नजर डाली ना तो तुम्हें मेरा शद्धा अभैत्र पाथी का सामना करना होगा अगर तुम्हें लगता है कि अभै को मुझसे चीन के तुम जी चाओगी तो ये तुम्हारी सबसे बड़ी गलत फेमी है अभै अगर मेरा नहीं हो सका तो तुम्हारा भी नहीं होने तुम्ही में अपना सामान उठाओ और निकलो मेरे घर से क्या क्या नहीं सोचा था ता मैने तुम्हारे बारे मुझे लगा था मेरी दोश्ट पजे कभी दोखा नहीं देखी तुम्हें मेरे साथ गलत किया क्यों किया मेरे साथ मैंने कुछ खलत नहीं किया आप है उल्टा रोश्टी से बचा रहे है आपको इस परिवार को रोश्टी के खिलाव एक शब्दी सुनूगा मैं निकल जाओ मेरे घर से अभी के अभी तुमने मेरी रोश्टी को घर से निकाला ना अब तुम निकलो मेरे घर से किस्मत से टकराती उल्जी लकीरों को सुल्ज हाती शद्धा की कहानी देखने के लिए अभी अपने टीवी पर लगाईए शिमारू उमंग